नमस्कार, कोट बुतली एजुकेशन में आपका हर्दिक स्वागत है मैं पंका शेरावात अपस्तित्व आपके सामने महतपोर्ण जान का रिलेकर जी हाँ, राजस्थान यूनिवस्टी और प्रदेश के सरकारी कोलेज राजस्थान यूनिवस्टी की बात इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि लगातार इसके नोटिफिकेशन अपने चैनल पर देखने को मिलते है और प्रदेश के सरकारी कोलेज इसके वीडियो भी अपने चैनल पर देखने को मिलते है एडमिस्टे प्रिक्रियो इसके रेलेटेटे बाते हमने की लिष्टे आई उसके लगातार बाते हमने की यहाँ पर खाली सीटो पर फोरॉम चल रा है उसके बारे में अल्रेडि आपको बता दिया गया था परदेश के सरकारी कोलेजों से related बात करतेंगे परदेश के सरकारी कोलेज और राजस्तान उनिविस्टी के जो चार कोलेज है महराजा महरानी कोमर्स कोलेज और राजस्तान कोलेज और परदेश के यतने भी सरकारी कोलेज आते हैं उन सभी के इस NCC admission process के बारे में same process होता है बस समझने क्या आउशकता है forum अलग-अलग time पे लगते हैं बस यह चीज़े आपको देखने को पड़ेगी यहाँ पर कुछ notice है परदेश के सरकारी college हों के भी मेरे पास notice available है कुछ college के और बात करूँ यहाँ पर राजस्तान university के जो चार संगटक college है वहाँ से भी एक notice देखने को मिल रहा है आज की date में ही आपको देखने को मिल रहा है इसके बारे में हम बात करेंगे तो जब कुछ notice आ गए है तो आपको बता देता हूँ कि process क्या है एनसेसी मिलती कैसे है किस को मिलती है क्या प्रिक्रिया रहने वाली है और इसके फाइदे क्या होते है जितने भी सवाल आपके होते हैं भीया उनसे भी को यहाँ पर सामिल करूँगा और फिर जिस भी college में आप बढ़ते हैं जिस भी college से आपका admission है उस college से आपको समंदित बाते करनी है इस NCC से related वो भी बता दूँगा किसे साथ से आपको क्या process करना है चलो बात करते हैं यहाँ पर राजस्तान यूनिश्टी के चार संगटक college जिसकी बात करो में चार संगटक college कुलेज कुलेज से हैं इनका खुद का admission process अलग से होता है इनका process अलग से रहा भी था admission का जो विद्यारती फरस्टियल में देखे है और परदेश के सरकारी college इनका admission का process कुन देखता है कुलेज सिक्ष्या अयुक्ताले इनमें अभी इनके admission process तीन लिष्टे आके खतम हो चुकी है यहाँ पर admission प्रक्रिया भी चल रही है लेकिन बात कर रहे हम NCC के बारे में तो इनका NCC का process हर college से अलग अलग date क्योंकि पुर्य राजस्तान की बात हो रही है न और यहाँ पर बात करूँ इनका भी हर college और अलग अलग notice है न अब एक चीज दियाँ रखना भी है इनका जो notice है इन चारों college का notice है university के official website पर देखने को मिलता है इन चारों college का notice university के official website UNIRSJ पर देखने को मिलता है चाहे वो NCC से related हो चाहे वो NCC से related हो लेकिन इन परदेश के सरकारी college का notice इस university की website पर देखने को नहीं मिलेगा वो कहां पर आएगा हर college से देखने को मिलेगा केवल हर college यानि अपनी अपनी college जो है वहीं से notice आपको देखने को मिलेगा अब किस को मिलेगा जिस college में NCC है केवल उसी college को यह तो मिलेगा मालो कोई college आपका है किसी भी जिले में हो उसमें NCC अवेलिबल ही नहीं है और फिर आप कहें कि हमारे college NCC का notice नहीं आया अर भी आपके college में NCC है ही नहीं notice कहां से आएगा अब बात करूँ LBS college court गुतले कि तो आपके NCC है भी या LBS college में तो बिर्कुल उसका notice अलग से देखने को मिलेगा और notice कहां पे मिलेगा college में आएगा अभी बता रहूँ आपको वीडियो में सारी चीजे कब देखना है कैसे देखना है और इनके college के notice की बात करूँ तो अभी क्या है कुछ college के notice आ चुके है कुछ college के notice आना बाकी है लगबल लबग हमेशा अगस्त में ही होती है NCC की जो दोड रहती है NCC की जो admission प्रिक्रिया है वो जो process रहता है अगस्त के end के आसपास रहता है और यहाँ पे जो notification आया रखे है उनके बारे में हम बात करेंगे पहले बात करते हैं कि योग गयता है कि NCC ले कोन सकता है भी या तो first year का आदमी होना चीए यानि first year का UG first year चात्र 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 चाहिए लड़की हो चाहिए लड़का हो भई सब ले सकते हैं कोई लिक्कत ये और regular होना चीए नोन वाले को नहीं मिलती है कोई विद्यारती है कहीं मैं second year में हूँ मिलेगी क्या NCC नहीं मिलेगी भी या third year के बात करूँ third year में नहीं मिलती है PG के बात करें नहीं PG में मिलती है तो UG first year यानि BA, BSC, B, Comments अभी में आप होने चीए तो आपको मिल सकता है यहाँ पर NCC first year में लेकिन उसकी process क्या होती है forum की बात करेंगे क्या है प्रिक्रिया देखो पहले प्रिक्रिया से related बात कर लेता हूँ पहले बरना होते हैं आपको एक forum जो आपके college की दुवाराई जारी किया जाता है कई इमित्र पे जाके अलग से बरना होता है मोबाईल से भी वहर सकते है नूर्मले नाम वगरा रजिश्टर करना होता है ठीक है अपने details वगरा इमित्र के बात देंसे तो आपको link ले जाना पड़ेगा यानि कि university की website पे अलग से notification उसको लेकर आता नहीं है भी या कि वहाँ यह link रहा इस पर पैसे लगेंगे ना से फोर्म नहीं college के तरब से गूगल फोर्म बना दिया जाता है उसको आपको बरना होता है ठीक है फोर्म से रिलेटर बात होगी उसके बाद में आपकी होती है दोड़ फिर उसके बाद में होता है भीया आपका रिटर्न एक्जाम यह वहीं पर होता है जिस दिन दोड़ होती है ना ठीक है उसके बाद में बात करें यहाँ पर आएगा physical physical medical physical ने medical आएगा ना और बात करें उसके बाद में आपका यहाँ पर बन जाएगा डोकुमेंट्स वेरिफिकेशन जो नोर्मल डोकुमेंट्स वगरे चेक होते हैं और एक होता है इंटर्व्यू अब देखो समझ लो बहुत अच्छे तरीके से बिजा पहले फोर्म बरा जाएगा यहाँ से परते सरकारी जो इधर से जो कोलेज है अपने अपने कोलेज से आपको नोटिस देखने को मिलेगा और निकालेंगे थोड़े दिलों में 2-4 दिन में कुछ के नोटिस आए वे में मैं दिखा दूँ है कौन-कौन से नोटिस आए हुए है ना पिर आने वाले समय में अपने जो NCC के हैड है जिस कोलेज में आप पढ़ते हैं वहां से जो NCC के हैड है कि वो उनसे बात करनी है पहले लगेगा एक फोरम नर्मली बरना है भी है फोरम बरके उसको पास खुद के पास रखना है ठीक है दोड दोड आपको करनी पड़ेगी इ सबी लोगों को जो भी इसमें से मिलेना चाहते हैं वह दोड आपको करनी पड़ेगी उसमें जो पास होंगे उसके लिए रिटन एक्जाम कुछ क्यूशन आपको देखने को मिलेंगे नॉर्मल एक्जाम होती है इसे बिठा देंगे एक रूम में सबको और फिर एक्जाम ल आपके जो एडमिशन हुआ है यह चेक करेंगे और सारे डोकुमेंट्स आपके पास होने चाहिए किस केटेगरी से आप है वो सारी चीज़े चेक की जाएंगे इंटर्यू में आपसे पूछा जाएगा का एंसी से क्यू लेना चाहते हैं एंसी से के फायदे क्या क्या है थो आपके पास NCC रहेगी और NCC को बहुत अच्छे से तरीके से करते हैं तो आपके यहाँ पर सर्टिफिकेट देखने को मिलता है NCC में C ग्रेट B और T यहाँ पर C B A इस तरीके से और C वाले का क्या है कि कुछ वेकर से असी आती है जिसमें बिना एक्जाम ही यहाँ पर आपके पास अवेलेबल है तो लगा लो किसी चीज का वेटेज का क्लेम करना चाहते है कि हमेरे पास ऐसा कुछ है अकेल सर्टिफिकेट है NCC है तो आपको तीन से चार प्रसंटेज का फाइदा आपको देखने को मिलता है NCC यह PG अडिमिशन में दानने कि अगर NCC का आपके को ले सकते हैं फोरम की बात कर लेते हैं अभी मेरे पास जाये हैं दो नोटिस है एक तो अपने पास आया है नोटीस यह रहा एक government collez है औहीं कहा की है इसके बारे में हम बात कर लेते हैं यहां का एक नोटिस जारी हो चुका है इन्होंने दे दिया NCC बढ़ते को लेकर क्योंकि फॉस्ट एर केडमिशन की फॉस्ट लिश्ट तो आई चुकी थी और जिन जिन का admission हो गया, वहाँ पर उनको बोला गया कि अगर आप NCC लेना चाहते हैं, तो बिलकुल आप ले सकते हैं, इसके लिए क्या कहा गया है कि अपने अपने सभी विद्यारते इस तारीक को पहुँच जाना, ये तो फोरम भी नहीं बरवारे भीया, इन्होंने तो कह जब यह अलग-अलग कर रहे हैं, तो परदेश के सरकारी कोलेजों में जैसे LBS कोलेज आ गया, सापरा कोई कोलेज हो, अलवर का, दोसा का, सीकर का, कहीं का भी हो, अपने-अपने कोलेज से देखे भीया, आने वाले 2-4 दिन में, 5-7 दिन में आपको NCC से रिलेक्टिड नो यह बात होगी, एक नोटिस तो यह था भीया, इस कोलेज के विद्यारत कोई वीडियो को देख रहा हो, देख लेंगे, और बता भी देंगे, इस तरीके का नोटिस आया है, अपने कोलेज में नोटिस मिल भी जाएगा, ठीक है, दूसरा बात करें, यहाँ पर एक और नोट राजस्थान कोलेज, यानि राजस्थान उनिश्टी का जो संगटक कोलेज है, राजस्थान कोलेज, जो की आर्ट्स कोलेज है, जैपूर सिटी में इस्तित है, यह किस कोलेज का नोटिस है, राजस्थान उनिश्टी के अंडर आते हैं, चार कोलेज में आपको बता है, महर सब्सक्राइब करवा दिया है उनिवस्टी के ओफिशल वेबसाइट पर विसका नोटिस आया वहीं से मैंने नोटिस लिया है और यहां पर रेजिस्ट्रेशन की डेट 25 अगस्त दे रखी है उसकी डेट अलग थी वह पर देश का सरकारी कोलेज था उसका दोड़ बगरे का प अपने अपने कोलेज में आपको देखने को मिलेंगे दो चार दिन में पास सा दिन में याने आने वाला जो सब्ता है इसमें आपको देखने को मिल जाएंगे तो थोड़ा सा अपडेट रहने क्या उशक्ता है यूनिवस्टी की वेबसाइट देखते रहेंगे इन कोलेजो स्क्रीन शोट लेने ना बाद में जब बरा जाए फोरम सम्मिट हो जाए तब ठीक है उसके बाद में फिर डेट आ जाएगी कि इस दिन आपको पहुंचना है इस जगह पे दोड़ वहां पर करवाई जाएगी जैपुर में दोड़ होती है महाराजा कोलेज में होती है हमेसा तो किसे भी कोलेज से हो तो महाराजा कोलेज की ग्रावन भी हमेसा दोड़ होती है तो फिरी भी आने वाले समय में समय इस्ति जो भी बदलेगी जगहस्तान जो भी बदलता है तो वो पता दिया जाएगा को नोटिस आ जाएगा ठीक है तो यह बात है इस से रिलेटिड यह कुछ समय में बहुत ज़्यादा सवाल देखने को मिल रहे चैनल पर अब फाइनली सभी सवालों का जवाब दे दिया है और उमीद है जो भी चुक है यहाँ पर एक कमेंट करेंगे अपना कि मैं NCC लेना चाहता हूँ और अपना कोलेज कौन सा है और जब आप अपने कोलेज जाएं आपको नोटिस मिल जाएं तो वो नोटिस का स्क्रीन शोट फोटो लेके मेरा नंबर अवेलिबल है तो वहाँ पर बेज़ देना नहीं तो इंस्टागराम के मादेम से बेज़ देना फिर अपन करेंगे चैनल के मादेम से लगातार देखने को मिलेगी टेलिगराम चैनल पर जरूर जूर जाएंगे टेलिगराम चैनल कर लेगे डिक्स्प्शन में दिया है वहाँ से जूर जाएंगे थैंक्यू